कि पूरे देश में लोकसभा चुनाव चल रहा है, jharkhand में भी लोकसभा चुनाव के कारण राजनीति काफ़ी गर्म है और इसी बीच एक और खबर आती है, jharkhand के वरिष्ठ राजनीतिक एवं jharkhand सरकार के मंत्री के पीए एवं उनके नौकर के यहाँ ईडी का छापा पड़ना और ये ईडी का छापा इस माहौल को और उबाल ला दिया है। हमारे साथ इस विषय में चर्चा करने के लिए वरिष्ठ पत्रकार शुभेंदु कुमार पंडित जी हैं। आइए हम इनसे बात करते हैं, क्या है इनका कुछ कहना इस विषय में। तो क्या आप कहना चाहेंगे इस विषय में जिस तरह का अभी राजनीतिक चल रहा है पकड़?
देखिए, प्रवर्तन निदेशालय जो कार्रवाई चल रही है jharkhand में, लगभग दो साल लगभग होने जा रहे हैं जब से मनरेगा घोटाला हुआ है, तब से ईडी का जो जांच है वो चल रहा है।
आगे देखिए बोलिए। हाँ,
मनरेगा घोटाले के बाद जो है अवैध खनन घोटाले में ईडी की कार्रवाई चली, जहां पर कई jharkhand के कद्दावर नेता जो है जेल की हवा खा रहे हैं, कई आईएएस अधिकारी जेल की हवा खा रहे हैं। तो jharkhand में जो सिलसिला चल रहा है ईडी का, वो चल ही रहा है। और इस सिलसिले में अब ईडी की जांच जो है धीरे धीरे जो टेंडर घोटाला है, जहां पर टेंडर देने के नाम पर जो अवैध रूप से वसूली होती है, जो कमीशन खोरी होती है, उसमें जो है ईडी की जांच अब शुरू हो चुकी है। क्योंकि आपको पता है कि कुछ दिनों पहले जो है मंत्री आलमगीर आलम, जो jharkhand सरकार में नंबर दो की हैसियत रखते हैं, मुख्यमंत्री जब हेमंत सोरेन थे तो उनके बाद जो है आलमगीर आलम का ही नाम आता था। अभी चंपई सोरेन मुख्यमंत्री हैं और अभी भी चूँकि कांग्रेस विधायक दल के नेता है आलमगीर आलम, तो अभी भी वो दो नंबर के ही हैसियत पे जो है थे, लेकिन अब जो उनकी हैसियत है सुनने में आ रही है कि घट गई है। भले मतलब जो है राजनीतिक तौर पर, जैसा कि कुछ दिनों पहले जो चाईबासा में राहुल गांधी का प्रोग्राम हुआ था, वहाँ पर जो है उसको मंच से जो है आलम आलम को दूर रखा था। लेकिन जो ईडी की कार्रवाई चल रही है, जो छापेमारी हुई है, जो 35 करोड़ बरामद हुआ है, यह सबसे महत्वपूर्ण बिंदु है कि jharkhand में आखिर हो क्या रहा है। क्या वाकई में jharkhand में हो क्या रहा है? क्या jharkhand पूरी तरीका से lutkhnd हो गया है, जहां मंत्री के निजी सचिव, वो राज्य प्रशासन सेवा का अधिकारी हैं जिनका नाम संजीव लाल है, उनके नौकर जहांगीर के यहाँ एक फ्लैट में 35 करोड़ रुपया इस प्रकार से पाया जाता है जैसे कोई कागज़ का टुकड़ा हो और रद्दी के रूप में फेंका गया हो। आप देखते हैं कि वर्तमान में जहां
ऐसा तो नहीं कि पढ़ना था पीए के यहाँ ठीक छापा और पीए अपना संपत्ति को छुपाने के लिए दे दिया हो नौकर के यहाँ।
देखिए, वो एक जांच का विषय है कि पैसा किसका था और ईडी जांच कर रही है, लेकिन जो अब तक
जो सामने बात आई है।
जो सामने बात आई है, जो छनके बात आई है, उनमें सबसे यही महत्वपूर्ण बिंदु आ रहा है कि ये पैसा जो है वो टेंडर मैनेज के नाम पर के वसूला गया था। और अभी जो सबसे बड़ी बात यह है कि वो पैसा को ले जाने और लाने में एक स्कूटी का उपयोग किया जाता था और झोला में भर करके जो पैसा ले जा करके वहाँ पर रखते थे। अभी जो नई सूचना आई है जो कि ईडी जो है उस बाइक को माने जो स्कूटी है उसको भी जब्त कर ली है। लेकिन सबसे बड़ा सवाल यही है, क्योंकि ग्रामीण विकास के मंत्री थे आलमगीर आलम, और ग्रामीण क्षेत्रों में बहुत सारी योजनाएं चलती है और ख़ास करके सरकार का जो फोकस रहता है वो ग्रामीण क्षेत्रों में रहता है। बहुत से नल हैं, पुलिया है, बहुत सारे जो है ग्रामीण विकास की योजनाएं हैं और उनमें करोड़ों का टेंडर होता है।
और वह सुराग पकड़ते पकड़ते वो ठेकेदार के पास भी जो है लोग ईडी गया।
देखिए, ये जो महत्वपूर्ण विषय है कि ये जो 35 करोड़ का जो जो पकड़ाया है, जो मनी इतनी बड़ी पकड़ाया है, दो ठेकेदार भी हैं उनमें, जहाँ पर ईडी छापेमारी की है।
हम्म।
एक का नाम शायद मुन्ना सिंह है, एक राजीव सिंह है। राजीव सिंह या मुन्ना सिंह के यहाँ शायद दो दो तीन करोड़ रुपया वहाँ भी बरामद किया गया है। तो जो इसका जो एक दिलचस्प किस्सा है कि 35 करोड़ को पहुँचने में ईडी की छापेमारी में किनका रोल रहा है, तो जो जानकारी मेरे पास है कि एसीबी जो है, एंटी करप्शन ब्यूरो, कुछ मैंने महीना पूर्व जो है, जब वीरेंद्र राम जो अभी ईडी की गिरफ्त में है, जो अभी जेल में खबा खा रहे हैं, उनके घटनाक्रम के कुछ महीने पहले जो है एक अभियंता थे, कनीय अभियंता, वो दस हजार रुपया घूस लेने के चक्कर में जो है एसीबी ने उनको गिरफ्तार किया था। तो जब एसीबी ने गिरफ्तार किया तो एसीबी जब पूछताछ की तो पता चला कि जो भी घूस की रकम वो लेते हैं तो बड़े अधिकारियों, मंत्रियों और अन्य लोगों तक जो है जाता है पैसा।
जाता है।
तो इसकी जानकारी जब ईडी को लगी तो ईडी ने उस केस को जो है अटैच किया, मतलब उस पर नज़र डाली और जब उस पर निष्कर्ष निकाला और उसके बाद जो है वीरेंद्र राम जो मुख्य अभियंता थे उनके घर पर छापेमारी हुई। और छापेमारी होने के बाद तो देख पता चला कि वीरेंद्र राम के यहाँ जो है पानी भी जो है मतलब सौ रुपया वाला लीटर पानी जो लोग पीते थे, अब पता नहीं पानी में माने कौन सा पानी पीते थे, माने अमृत घोर करके पीते थे और अरब अरबों का संपत्ति उन्होंने बना करके रखा था। तो सोच सकते हैं कि मुख्य अभियंता के घर में जो बरामद हुआ करोड़ों अरबों की संपत्ति, कि चल अचल संपत्ति, उसके बाद से जो है ईडी जो है धीरे धीरे जब जांच को आगे बढ़ाई तब जाकर के ये खेल आया कि हाँ, भेद खुलते गया, हाँ, सवाल यही है ना कि जनता जो होती है वो लोकतंत्र में महत्वपूर्ण बिंदु है, लेकिन अपनी महत्वपूर्ण भूमिका निभाती नहीं है।
भेद खुलते सब चला जा रहा है, खुलते जा रहा है। और हम्म। हम्म।
खास करके भारत का जो लोकतंत्र है, कहा जाता है जनता का जनता के लिए जनता के द्वारा, लेकिन वर्तमान में जो प्रणाली है वो है नेताओं का प्रशासन के द्वारा और धनाढ्य लोगों के लिए, जो अमीर लोगों के लिए वैसा प्रणाली चल रहा है।
धनाढ्य लोग
आम आदमी कहीं पर भी नहीं, आम आदमी का नाम है लेकिन आम आदमी कहीं नहीं है।
कहीं नहीं है।
तो अभी महत्वपूर्ण बिंदु हो रही थी ईडी की छापेमारी को लेकर के, तो 35 करोड़ रुपया जो ईडी ने जब्त किया है।
हम्म।
अब संजीव लाल जो मुख्य इसके मंत्री आलमगीर आलम के निजी सचिव हैं, अब उनसे जो ईडी पूछताछ कर रही है। जो अन्य जानकारी आई है कि यहाँ पर ट्रांसफ़र पोस्टिंग का भी खेल चलता था, क्योंकि चूँकि ग्रामीण विकास मंत्रालय में बीडीओ का जो होता है वो ट्रांसफ़र पोस्टिंग वहीं से शुरू होता है, वही ग्रामीण विकास मंत्रालय के द्वारा ही होता है।
चलता था और उसमें भी पैसा का वही हो रहा था।
तो भा लगभग jharkhand में दो सौ चौंसठ गो ब्लॉक है, तो जो सौ चौंसठ गो बीडीओ को समझ सकते हैं कि जो भी विकास की संभावनाएँ को जो ज़मीनी स्तर पर जो उतारना होता है तो बीडीओ के माध्यम से ही होता है। तो सोच सकते हैं कि अगर पूर्ण रूप से अगर ईडी गंभीरतापूर्वक बिना राजनीतिक लपेट करके अगर जांच करेगी तो बहुत बड़ा खुलासा हो सकता है। और ये 35 करोड़ तो समझ लीजिए कि जो बताया है, मतलब जो जानकारी है, ये तीन महीना का हिसाब है। अब सोच सकते हैं कि तीन महीना में 35 करोड़ अगर इसी सरकार की अगर जांच की जाए तो चार साल से ऊपर हो चुके हैं।
एक मंत्री के यहाँ पैंतीस करोड़, इसी तरह से कितने मंत्री हैं, विभाग हैं, उन सभी विभागों में भी इसी तरह का जो है कलेक्शन का काम हो रहा है।
देखिए, ये तो हम नहीं कह सकते हैं ना, आप मतलब जब तक आपके पास कुछ आंकड़ा कुछ सबूत नहीं आ जाए तब तक किसी पर आरोप नहीं लगा सकते हैं।
हम्म।
आरोप जब भी आपको लगाना होगा तो आपको सबूत चाहिए, आपके पास जो है आंकड़ा चाहिए।
अनुमान में कहा जा सकता है ना, ऐसा तो हो सकता है ना।
कि अनुमान एक अलग चीज़ होता है।
हम्म।
हम लोग पत्रकार हैं, हम लोग भविष्य पर चर्चा नहीं करते हैं। हम लोग जब भी चर्चा करते हैं तो हम लोग जो घटनाएं घटती है उस पर चर्चा करते हैं, साक्ष्य के आधार पर बात करते हैं।
साक्ष्य पर जो है, साक्ष्य के आधार पर बात।
जो साक्ष्य अब ईडी को मिला है, साक्ष्य ने ईडी जो है मतलब जो है मीडिया के सामने प्रस्तुत किया है, जो भी सूचनाएं मिली है उनके आधार पर ये तीन महीना में पैंतीस करोड़ रुपया कलेक्शन हुआ है। अब ईडी जो है उनको मंत्रालय भी लेके गई थी संजीव लाल को, वहाँ पर भी जो है कुछ चाय पानी का नाश्ता करो में सुनते हैं दस बीस लाख बरामद हुआ है। तो पता नहीं कौन कौन चाय पीते होंगे, दस बीस लाख रुपया का जो चाय पानी जो है दस बीस लाख खर्चा होता है। तो सोच सकते हैं कि jharkhand में किस प्रकार से भ्रष्टाचार हावी है। लोग कहते हैं कि हम जनता के लिए काम कर रहे हैं, आखिर जनता के लिए यही काम है, यही अगर घोटाला करना है, यही लूट खसोट करना है, ट्रांसफ़र पोस्टिंग में पैसा कमाना है, तो फिर jharkhand का भला होने वाला वर्तमान स्थिति में तो नहीं दिख रहा, मैंने दिख रहा है। क्योंकि जिस प्रकार से पदाधिकारी, मंत्री लोग संलिप्त हो रहे हैं lutkhnd में, इसको lutkhnd बनाने में कह सकते हैं कि jharkhand जो मिला था लोगों के लिए कि भाई यहाँ के लोग जो हैं गरीब आदिवासी हैं, दबे कुचले हैं, उनको सत्ता मिलेगी तो वो अपना विकास कर पाएंगे, लेकिन ऐसा हो नहीं रहा है।
ऐसा हो नहीं रहा है। इसमें जो है जितने राजनीतिक क्षेत्र में हैं, जितने अधिकारी हैं, वो लोग जो है मज़ा लूट रहे हैं। अधिकारी लोग घोटाला इसलिए ज़्यादा करेंगे क्योंकि वो पैसा दे करके ट्रांसफ़र कराए हैं, अपना इच्छित जगह पाए हैं और वहाँ पर किसी प्रकार का कोई शिकायत यदि जनता करती है तो वो जाएगा ऊपर में, विभाग में जाएगा और विभाग में वो पैसा खिला चुके हैं तो विभागीय कार्रवाई भी उनके ऊपर नहीं होगी। क्या ऐसा सही है कि नहीं है?
देखिए, जो ट्रांसफ़र पोस्टिंग होती है वो आ, आज का मामला नहीं, ऐसा नहीं है कि पूरे देश में इस प्रकार का चलते रहता है।
हम्म।
ये एक प्रकार का समझ लीजिए कि जहाँ भी सरकारें है वहाँ पर इस प्रकार का धंधा चलते रहता है। हर साल में ही मतलब जो है दिखाई पड़ रहा है। 2000 में जब jharkhand बना, 15 नवंबर 2000 में, उसी समय से जो है ये खेल चल रहा है। अगर पूरी तरीके से जांच की जाए तो ऐसा नहीं है कि आज इंडिया गठबंधन की सरकार बनी है तो इंडिया गठबंधन में घोटाले निकल रहे हैं। इनके पहले जो मैंने सरकारें थी भारतीय जनता पार्टी की, उनमें घोटाले घपले नहीं हुए हैं। लेकिन सबसे बड़ी है कि जांच निष्पक्ष रूप से होनी चाहिए। ये सबसे
जांच जांच में भी तो बाधा डाला जाता है।
देखिए, जांच में बाधा डाला नहीं जाता है। आपको बता दें कि प्रशासन का एक सिस्टम होता है और प्रशासन का जो रिमोट कंट्रोल होता है राज्य में मुख्यमंत्री के पास होता है। मुख्यमंत्री जहां पर जोन बटन दबाएंगे, प्रशासन और जो अधिकारी होते हैं उनको वही बोलना पड़ता है। देश में जो बटन होता है रिमोट कंट्रोल, वो प्राइम मिनिस्टर के हाथ में होता है और जिला में जो डीसी के हाथ में होता है। बिहार माने अन्य क्षेत्रों में डीएम होते हैं, जो अनुसूचित क्षेत्र होता है वो वहाँ पर डीसी होते हैं। तो तीन लोगों के पास में रिमोट कंट्रोल होता है, जिला में डीसी के पास, राज्य में मुख्यमंत्री के पास और देश में प्रधानमंत्री के पास। यही तीन लोग मुख्य रूप से कंट्रोल प्रशासन और सरकार को करते हैं। तो मूल रूप से यही निष्कर्ष निकल रहा है कि यह जो भ्रष्टाचार का जो खेल है ये कोई नया नहीं है, वो सामने आ रहे हैं एक सर, एक सरकार के कार्यकाल का। तो ऐसा नहीं है कि सरकार में जो भ्रष्टाचार हुआ तो अगले वाले सरकार में भ्रष्टाचार नहीं हुआ। मनरेगा घोटाला कब हुआ था? उसमें जो पूजा सिंघल जो की थी उन्हीं के आधार पर धीरे धीरे फिर वो माइनिंग घोटाले में जो जो मैंने निकलता चला गया।
निकलते चला गया। हाँ हाँ।
तो घोटाला का जो स्वरूप है वह सभी सरकारों में चलता है। अब जिसकी सरकारें होती है वो अपने अनुसार जो जांच करती है। अभी बहुत सारे लोग कह रहे हैं कि इंडिया के मैंने सर मैंने जो इंडिया गठबंधन जो अभी वर्तमान बना है, महागठबंधन में घोटाले चल रहे हैं।
तो घोटाले चल रहे हैं तो फिर जो लोग भाजपा ज्वाइन कर रहे हैं इंडिया गठबंधन से, वो लोग भी तो घोटालाबाज है। आपके पास कौन सा वॉशिंग मशीन है जो कि आप जो है इधर से डालते हैं ब्लैक, उधर से वाइट निकल जाता है। चुनाव में जनता इस विषय पर अगर ध्यान देगी, अगर अच्छे आप प्रत्याशी को चुनेगी, तो आज ये सब जो घोटले घोटाले घपले सब दिख रहे हैं वो सब नहीं होगा।